अगर यहां कुछ गलत हो रहा था तो आप लोगों को रिपोर्ट बनाना चाहिए था और रिपोर्ट बनाके अपने सीनियर को सम्मिट कीजिए किन्तु आप लोगों ने क्या किया अपने ही महिलाओं को भड़काया और एक सरकारी ऑफिसर को बिना सबूत आरोपी बनाने की कोशिश की आप लोगों के इन किरिया कलापों को देखते हुए हमने इतने किया है कि कल सबेरे तक आप सभी लोगों का इस्तिफा हमारे टेबल पर आ जाना चाहिए देखिये DSP सर प्लीज सर प्लीज मेरे साथ ऐसा मत किजिए सर सर मेरा नहीं तो कम से कम मेरे छोटे छोटे बच्चों का तो सोचिए जोटे छोटे बच्चे कैसी बात कर रहे हैं आशी ना मली कि तो अभी तक शादी नहीं हुई है चोटे बच्चे कहां से आ जाएंगे सर, होगी भी नहीं सर, अगर आपने मुझे नौकरी से निकाल दिया तो फिर मेरी शादी नहीं होगी ना सर, इसी बिना काम की लड़की से कोई कैसे शादी करेगा, प्लीज हमें माफ कर दीजे सर, आप, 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 आप भी माफ कर दीजे, प्लीज हम आपको भी सौरी कि अपके चहरे से समझ में नहीं आ रहे कि अपने माफ किया है या नहीं? अम। एक काम करते हैं? किल जो है, यह जितनी भी मार्केट की महिला है, इन्हों ने अपने मार्केट में एक बग छोटा सा कारेक्रम रखाए आप उस कारेक्रम में आजाएंगे तो हम समझ जाएंगे कि अपने में माफ कर दिया है आप आएंगे ना? हाँ, आप आएंगे तो हम मान जाएंगे सर आप, हाँ, आएंगे ना? मुंडी हिला के प्लीज बोल देंगे तो अच्छा होगा आप, किया सार, बहुत अच्या लगा है सर, कल मिलते हैं फिर बहुत बहुत चोकरिया सर जाएंगे सर, जाएंगे चली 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 हसीना मैडम का पुरा च्छवी तुम चॉपट करके आई हो पुरा शेहर जानता है कि मैडम सर आज तक किसी भी अपरादी के सामने नहीं जोकी है और तुम इतना असानी से अस ब्रश्टाचारी के सामने माफी मांग के आ गई? किसके कहने पर हाँ? पुरा थाने कच्छा भी तुमने ऐसे चौपट करके रख दिया है सुन रहे हो तो मुर्मिला महादेव मात्रे तुमसे बात कर रहे हैं हम? हाँ हाँ सुन रहे है मैं और वो उर्मिला महादेव महत्रे होता है पूरा बोलने का इतना लोड लेगी ना तो इमातारी से जल्दी जुर्णे आजाएगी तेरे मूपे और इसा कौन सा फंक्षन है जिसके बारे में हमें ही नहीं पता क्या प्रोग्राम बना लिया आपने कि सिधा वो कॉर्परेशन कमिशनर को आपने आज़े चीफ गेस्ट बुला लिया मुझे अगर पहले बोलते दो दिन पहले तो इतलीस में कप्डे डिसाइड कर लियती अपने अरे मेरे चुने की दुकान चिल बेब चिल मैं इस दुनिया में बिना मतलब के नहीं आई मैं वो कॉर्परेशन के अधिकारी को ऐसे कैसे बला लेगी तुम लोग पहले मेरी पूरी बात सुना करो यह क्या है साडी लग रही है नवारी साडी आमची मुंबई की आन बान और शान अब तुम्हारे लखनाओ में दिखेगा मुंबई का रंग यहीच अपना तरीका है उस टकले और मुच्छड को पकड़ने का एक मिनिट उर्मिला तुम्हारे दिमाग में का चलना तुम समझाओगी अच्छे से हाँ बताते हैं बताते हैं अब लखनाओ में होगा मुंबई फूड फेस्टिवल मुंबई फूड फेस्टिवल हा! तुम लग ननना बहुत सारे केस की यह निए 태la case है यह तुम लग हस्ते गाते खेलते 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 खाथे पीते मस्तो के सॉल्ट करोई कईसे? वो सब मैं बताती है लेकिन उससे पहले अपने को करना एक बहुत ज़रूरी काम मैं बस आई बसंद को करना आई चाला-चाला-चालु डे आखथ़ चालू रखें, चालू रखें, फेस्टिबल चालू रखें, घाते रहिए, अच्छा से! दो नहीं सिर्ण शेल एक होगा है, अपर दमाग में चलना रहा है आमने मालूम है, इस के दिमाग में का चलना है क्या बात है करुष्मासे? आप तो अमारे दिल की बाद बुना बोले समझने लग गगए? आ, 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 देखा, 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 अभी क्या है ना, इतना प्रैक्टिस कर लिया ना मैंने, कि मैं ऐसा नैचरली एग्दम हसीना मलिक के माफिक बात करती है मेरे तो कहा गभी लगता है फिर भी मंबय जाकर बड़ा भाव भी ऐसे बेचेंगी ता जूर्बा कहता है हमारा इधर का बड़ा पाव कहके तुम्हारा जश्न बहारा हो जाएगा बताओगी की हम जाएंगा अरे थाप, थाप, थाप थाप इदर, इदर किदर बताओ मैं, कोप्रयाच चला की? रहा? अरे कोने में, कोने बीने में चलो रहे मेरे साथ आओ आपता ठी, सुनो ओकी, समझ में आ गया? हाँ तो मुंडी मतिला उमू से बोलो हाँ हाँ एह, देरे बोलना, समझ में आ गया ने सबको तो क्या इदर को आए, क्या चलो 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 भाई साफ सुनिये, जब हम आपसे मुंबई का स्पेशल शर्वत मांग देंगे ना तो मिर्ची का मस्तफला शर्वत बना के दे देना हमको समझ गए ओके हाँ हाँ चयोँ अँख गए गए वापसाँ कहाँ कहाँ प्लान के हिसाब से सारी तहियारिया कर ली हाँ इत्ता जोड से क्या बोल रही है, मुंडी भी तो हिला सकती कहली हाँ हेलो, ए चिकने, सुनना अब उन लोग को ले कि आ फट-फट, आजा, हाँ एक बाद बिता दू, उसका नम चिकना नहीं, उसका नम चीता चातुरवेदी है आँ, चलाज उसका कोई चल रहे लाए क्या? ने ने ऐसा है तो बिरो को बता दे, मैं बीच में से हट जाएगी और तुम लोग की मॉस्काली सेटिंग करा के देगी ने ने ने, मैं हो, चीता तो मैं पटालू? हाँ, ठीक है, चलाज, काम कर ले हाँ, चलो-चलो, काम करते, काम करते चलो-चलो चलो-चलो आप ना बहुत बढ़ा गल्ती कर रहे हैं, सर रचिनाग जी का वो निमंतरन स्विखार करके चुबह से भाय हाथ फड़क ने रहा पड़भा रहा है, सर मैडम सर के कारेकरम के चीफ गेस्थ है आप लोग मुख्याती थी ना बड़ा कारेकरम का आयोजन करवा हैं, किसके लिए आपके लिए मैडम सर अपने किये पर बड़ा सरमिंदा है है ना सर, है ना तो सब के सामनेकदम सारवजनिक रूप से आपसे माफी मांगना चाहती हो सर हम आपको ना एक बात का गरेंटी दे सकते हैं, यकीन दिलवा सकते हैं कि यह कारेकरम आपके जुन्दगी का इतना बेहतरिं कारेकरम होगा ना कि पूरा जिन्दगी नहीं भूल पाईएगा चलिये असर चलिये सुनिये, सुनिये, सुनिये यहां आमद सभी अतिथियों का हम तहे हिदे से इस्तक्बाल करते हैं और इस खास मौके पर हमारे साथ जुन्दे जा रही है कॉर्परेशन डिपार्टमेंट के कमिश्नर सिंग साहब जी वो दिखिया आगए आगए और उनके साथ अश्रीव ला रहे है कॉर्परेशन डिपार्टमेंट के बहुत बड़े अधिकारी जनाब श्रीगार शुक्राजी, टकलिया, तालिया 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 जोड से बचाईए तालिया जी, ठालिक्यू साथ ही आगए है हमारे DSP सर आई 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 अरे हम सब जानते हैं पर आप इतना भी नहीं जानती कि बिल्लू को हमें लाने के लिए भेज दिया आपना यह इंसल्ट सर माफ केजी हम सब यह बजी थे और वही फुकट अफ्री था तो इसलिए भेज दी सर सर जी आप लोगों के सम्मान में हम लोग मुंबई वेंजन मेला का आयोजन किया है और एक बात का गैरंटी हम आपको दे सकते है एक बारी खाना आप टेष्ट कर लिये ना सर पूरा जिंदगी इसका अस्वाद नहीं भूल पाईएगा आये सर आये आये सर आये आपको खिलाएंगे पानी पूरी यहां पर उसे गोल गपपे के नाम से जाना दराते प्लेट लीजे सर प्लेट लीजे प्लेट लीजे अरहे हम सब रामते हमको लस्य काय नहीं मिल रही है सर पावभाजी के सार लस्य कैसे लगी यह और पॉम्बिनेशन सर पावभाजी के बात तो थो यह कोल्डिन सेर कोल्डिन अरे बाइयो हम जड़ा एक फोन करके आते हैं हां कीजीजी नहीं है इतमीनान से ते भाइ छोचाले केदर है यहां नहीं है नहीं है कि आपको इस फूट फेस्टिवल में बहुत मजा आ रहा होगा अब हमारे मुआजिस चीफ गेस कमिशनर सिंग साप जी से दर्फास करते हैं कि उस्टेज पर आए और दोश्यब कहें और हम तर्क्वास करते हैं कि वो भी अपनी तश्रीफ यां स्टेज की तरफ ले आए ताल हमारे बुख्या टीजनर बार के मारे में कुछ बताएंगे जी अरे आए का नमस्कार भईयोंаже узgnom अब बारे में क्या कहें आपसे कहीं बार कि इंपने लपेटे में ले सकतिए ने को भी लृटे में मेina क्सी को अपने लपेटे में ले सकति हैं उर को अप वा कि यह जो पार है ना वो खत्र की निशान से उपर पढ़ रही है और किसी भी समय यहां पर एक होद बड़ी सुनामी आ सकती है कि रहा में मत बोलिए गारी हमें आप लोगों को चिताया नहीं था मैडम जी हमको सोचाले जाने जाने दीजी आप समझ में आपको आ रहे कि क्या तकलीफ होती है जो तकलीफ अभी आपको महसूस हो रही है वो यहां की अड़तों को हरोज महसूस होती है उमीद करते हैं कि अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यह कितना गंभीर और जानलेवा प्रोब्लम है सर जब नेचर ने कुदरत ने हम में कोई भेदभाव नहीं किया मर्द और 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 औरत में तो फिर आप कौन होते हैं वो भेदभाव करने वाले क्यों ये चोटी सोच है अभी तक कि अगर मर्द को कोई प्रॉब्लम हो तो हाँ, प्रॉब्लम है, लेकिन अगर वही प्रॉब्लम औरत को हो तो ठीक है, कोई बात नहीं, सब चलता है. अब भी वक्त है, समझ जाएए और जो काम अपने अधूरा छोड़ा है, उसे पूरा कर दीजे, पर ना ऐसा नहों कि एक दिन इस शेहर की सारी ओड़तें ये ताइक करें, आपके घर पहुंच जाएं और आपके घर के शौचाले को महिला सार्वजनिक शौचाले बना दें. भी जाएं भी भी जाएं भी जाएं भी जाएं भी चांब बैल्लु जी इन्हे लेकर तकलिया हो जाएं अमा मेर विक बाएगा, आपके शर आपके शर आपके शर आपके शर आपके अचिए बाल जो जाएगा अ अच्छे बाल जो जाएगा। Sir, now you relax? Yes, okay. Madam, I want to say something. स्रिधर बागु बच्पन में हमारी अम्मा हमसे एक बात कहा कुरती थी कि वो बात आज हमारी समझ में आ रही है दर्द वही है जो अंग से निकले और बात वही है जो मन से निकले आज जब हम इस समस्या का सिकार हुए तब जाकर हमें आवास दॉआ कि हम इस कंभीर समस्या को कितने हलके में ले रहे थे जब हम पर आए तो हम तिल मिला उखे और आज महिला मार्केट में हमारी जो हजारों मताएं और बेहन रोज इस समस्या का सिखार होती है कितनी परिसानियों का सामना करना पड़ता है इस बात का अवास हो गया है हमें मैं धन्यबाद करता हूँ महिला थाने की सबी अधिकारियों का सैद यही एक तरीका था हमारे जैसे स्वार्थी और लाजची ओफिसर्स के आँख खुलने का हम आप लोगों को वचन देते हैं कि आज से ही महिला मार्केट में महिला सोचाले का नियर्मान शुरू करवा दिया जाएगा और साथ में हम आप लोगों को एक और पसंद देते हैं इस महिला सोचाले के आणावबी सहर में और जितने भी महिला सोचाले हैं जो घृष्टाशार की वज़ा से बंद कर दिये गए हैं या जिनका काम अधूरा पड़ा हुआ है हम उन सोचाले का काम भी आज से ही शुरू परवादेंगे है हसीना जी हम भी बहुत शर्मिंदा है पर आप से तहे दिल से माफी मांगते हैं और साथ ही आप सब को विश्वास दिलाते हैं कि आज के बाद किसी भी सरकारी भाइल से कोई भी शोचाले कभी चोरी नहीं होगा धन्यवाद धन्यवाद आप सब का धन्यवाद मैडम सर हम सब महिलाओं की तरफ से आप पुरी महिला पुलिस की टीम को तेल्यूट तेल्यवाद पुछ पुछ अजाद को आप वही तेवर वही आवाज वही अंदाज वही एहसास कौन कहेगा कि तुम अजिना मलिक मही हुआ अगर हसीना जी होती तो ऐसी सीथी में वो भी यही करती जो तुम ने किया अरे देवा डरा दे रे मेरको अरे मेरे चिक्कू हमाई क्या कोई भी स्थिती में होएगा तो आइस साइच करेगा खुद की जान बचाने के लिए जान लेनी पड़ती है सचकी यही तो विशेष्टा है छूट के चाहे कितने भी पक्के रंग चढ़ा लो आखिरकार सब धुन ले पड़ जाते हैं सच्चाई का रंग आंखों से बोलने लगता है जो इस वक्त हम तुमारी आंखों में देख सकते हैं अब जूट बोलने का कोई फैदा नहीं है अरे दिवा मैं तेरे को एकीच बार कितनी बार बता हूँ मैं तेरी हसीना मलिक हो सकती है हसीना मलिक शराब को हाथ तक नहीं लगाएंगे अब आप अपनी असलियत हम से नहीं छिपा सकती है आचा भी सुट तूब अच्छा आप्मी लगता है मेरे को इसके लिए तरकों में बताती है मेरे का मालू मैं कि तु इदर आया है मेरे साथ बैटके पीने को लेकिन मेरे को यह अंगरे जी नहीं जमती है मैं तेरी हसीन दिलरुबा से ज्यादा सुन्दर है, ज्यादा चटक है, या मस्ता नारंगी लेकिया, दो घूट पिया और स्विधा चंदा मामा, जा लेकर आ, मैं तब तक टीव देख रही। पीने वाले के लिए क्या देसी, क्या विदेसी मतलम है सुरूर से दूप एक पीने से क्या पता चलता है कि क्या पी रहे। वैसे आज हम भी तुमारा साथ देंगे। अगर सच में तुमूर मिला मात्रय हो, तो इनकार तो कर ही नहीं सकती। हमारा साथ जरूर तो की। तुम यह शराब इसलिए नहीं पी रही हो, क्यूंकि तुम उर्मेला मात्रय हो, और उर्मेला मात्रय विदेशी शराब नहीं पीती। पल की तुम यह शराब इसलिए नहीं पी रही हो, क्यूंकि तुम ही हसीना मलिक हो। क्यूंकि हसीना मलिक ने आज तक अपनी पूरी जिंदगी में एक शराब की भूम तक नहीं पी है। दुनिया के सामने शराब पीने का नाटक करना और बात है। लेकिन अपनी मयार से गिर जाना इतना आसान नहीं है। उठाओ ग्लास और साबित करो। साबित करो कि तुम ही उर्मिला मात्रय हो और हसीना मलिक नहीं हो। शायद यह सही वक्त नहीं है तुम्हें सच्छाई बताने का। जब तक तो मिन्होस इंप्रूव नहीं हो जाते हमें यह नाटक जारी रखना होगा। स्वीकार कर लो। स्वीकार कर लो कि तुम ही हसी। यारे, मेरा हाथ गर पे लेके जाएगा क्या। यारे, मेरा हाथ गर लेके जाता है यारे, मैं तो फुरी तरह साथ जलने के लेता है, तुम खाली आज तो कर। लेकिन मैं हसीना मलेक नहीं है, अभी दिखाते है तुरो, रूप कई से पीते रहे तुम लोग यांगरेजी। तुम ही आजीना मलेक हो, ये सपर्ष ऐसा हैसास किसी और में हो ही नहीं सकता ये तुम लखनों के लोगों को डायलोग मारना बहुत पसंदे ना? आरे, मारने काये तो थोड़ा अपनी परशनलटी देख के डायलोग मारने काना? और सुन सफिद घुड़, मेरे जैसी चटक आइटम किसी को भी हाथ लगाई की ना? तो उसके पर्ष से उसको 440 वोड का जटका लगना है इसके मतलब ये नहीं है कि मैं हसीना मलिक है मैं मैं! बहुत हो गया नाठक, बहुत हो गया अब इसी शन स्वीकार करो कि तुम्ही हसीना मलिक हो वरना इसी शन हम तुम्हे शूट कर देंगे बताव सत्या क्या है ने झाल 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 झाल